दोस्तों कुछ नजर सानी आ रहा है बाकि हाँ नजर हटा के देखे अपडेट वैसे देखो तो अपडेट मतले इतने अपडेट आ रहे है ना Microsoft वालों ने अगेन वाई Windows 11 के लिए special design टीचर निकाले है पर लोगों ने 10 पर भी करवा दिया करवा दिया वही कर रहे है बोले तो बिल्कुल भाई Microsoft वाले रुकने को तयारनी अभी रीसेंट में इनका अपडेट आया था वह भी जोड़दार थे मसालेदार थे बढ़ अगेन इन्होंने पूल पैश्पूट काटकर कूल करते करते भाई एक और तीन-चार अपडेट यह भी हो सकते हैं देखो मैं मानता हूं यार बहुत सारे यूजर अपने ऐसे भाई है बिल्कुल होंगे यार जो विंडोस 10 अभी यूज कर रहे है विंडोस 10 तो भाई क्या बढ़िया ओपरेटिंग सिस्टम उसकी तो बात ही अलग है वक्त के साथ 11 पर कुछ-कुछ चीज़ करा गया शायद आपको older version में भी दिख जाया पर मैं officially कुछ नहीं बोल सकता हूं initially तो 11 के लिए अवलेबल है लेट सी यार अगर आता है 10 के लिए तो आपको अपडेट कर देंगे अब चीज़े के अपडेट में आये वह बहुत मैसिव है अगर अगर आपडेट पर को detail दी गई है अभी देखो यह initially start हुआ है अभी तो रोल आउट होने में थोड़ा time लगेगा पर आपको मिल जाएगा 30 सत बेस्ट चीज मुझे यह लगी है अब भाई किसी भी चीज पर क्लिक करोगे तो directly उसकी complete information आ जाएगी आपको properties में जाके वह सब करने की जरूवत न अब देखो अब ही currently का scene के है हम लोग जो PC उसकरते हैं यहां पी मेरे जपास जो PC है इनमें RGB रहता है अब देखो हाई चीज का अलग RGB होती है like case का अलग RGB चल रहा है फिर motherboard आपका है उसकी अलग RGB के software आपको डालने पड़ रहे है प्रोसेसर का fan है तो उसका अलग चल रहा ह यह scene रहता है अगर आपके पास भी एक RGB का PC होगा थोड़ा बहुत आप रिलेट कर पा रहे हो अब यह चीजों को completely मिटा सकता है यह Microsoft का नया टूल यह लोग basically एक भाई RGB टूल लेके आ रहे है अब देखो किस नेम से आता है किस तरीके का use होता है और इसको यह totally RGB control के लिए जा रहे है मतलब laptop भी आजकल तो यह RGB के आने लग गए पढ़ आप desktop में खासी पकड रहेगी और देखते हैं भाई कितना यह software tool integrated कर पाता है और look कितना बढ़ा पाता है वह तो आग वक्त से पता चलेगा बागे यह चीज मेरे को लगता है काफियत तक Windows 11 तक ही limited रहेगी यह दो तो यार अच्छे features थे चलो देखो यह आते हैं कहां आते हैं कैसे आते हैं टाइम लगेगा जितना भी बागे दोस्तों वैसे मज़े की चीज आपको बताओ आप चाहो ना Windows 10 पे भी यह यह नहीं भी आती है तो कर लेंगे वह कैसे वह developer कुछ ना कुछ तरीके निकाल द उसमें chat GPT का integration chat नाम से एक bot वाला scene बढ़ा दिया इन्होंने AI supported totally अब क्या हो रहा है इसको परस्नल लेवल पर चेक करा जा रहा है यह तो सब इन्होंने ट्रेलर में दिखा दिया अब जब परस्नली लोगों को दिया गया इसको चेक वेक करने लिए तो वहां पे result थोड़े यह fix हो जा तो अच्छा है बढ़ा implementation इतनी fast करी ना इन्होंने एक मन्त में announce करके implement कर दिया कुछ चीज़े गलत होई है मेरेको लगता तो यह चीज़े solve हो जाया तो best रहेगा मागी currently AI अपना जो edge में आया इतनी अच्छे से work नहीं कर रहा है पर हां देखते है इंप्रूव हो जाना चाहिए बागी यह कुछ अपडेट निकल के आया है कुछ more updates आएगा तो उस पर look on करेंगे बागी currently देखो आप कौन सी operating system यूज़ कर रहे हो कमेंट में बताना बागी चलो यार इस वीडियो में इतना है अगर पसंद आई हो तो बिल्लुल भाई लाइक कर सकते हो